नमस्कार, स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं अमृता चौरसिया। एक नजर हेडलाइंस पर। भारत रूस से खरीदेगा एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली ट्रम्प। शनिवार को ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान होंगे हस्ताक्षर। एक साथ छत्तीस मिसाइलों को निशाना बनाने में सक्षम। अब जम्मू में भी खुलेगा आईआईएम। केंद्रीय कैबिनेट से मंजूरी। शुरुआती चार सालों में बासठ करोड़ के खर्च का अनुमान। घाटी में दो नए एम्स को भी मंजूरी। 16 नवंबर से शुरू होगा संसद का शीतकालीन सत्र। सीसीपीए की सिफारिश। महीने भर के सत्र में जीएसटी विधेयक को पारित कराने पर जोर। महानदी मामले में कांग्रेस की राष्ट्रपति से दखल की मांग। ओडिशा कांग्रेस विधायक दल की प्रणब मुखर्जी से मुलाकात। छत्तीसगढ़ में महानदी पर हो रहे अवैध निर्माण रोकने की मांग। और ताशकंद एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट के फाइनल में पेस बेगेमैन की जोड़ी फाइजी करीमोव को 6-2, 6-0 से शिकस्त। खिताब के लिए एल्गन और एस्टोमिन से भिड़ंत। खबरें विस्तार से। शनिवार को भारतीय सेना के बेड़े की ताकत बढ़ाने के एक अहम समझौते पर हस्ताक्षर होंगे। भारत रूस के साथ लंबी दूरी तक मार करने वाले S four hundred Triumph missile के साथ साथ कई रक्षा करार करेगा। कल गोवा में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ वार्षिक शिखर वार्ता होगी। ये प्रणाली मिलने से भारत अति आधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम वाले चंद मुल्कों की लिस्ट में शुमार हो जाएगा। ये करार करने वाला भारत चीन के बाद दुनिया का दूसरा मुल्क होगा। रूस ने सीरिया में इसी प्रणाली को तैनात किया है। S four hundred anti missile defence system Moscow का सबसे एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम है। इस मिसाइल से अपनी तरफ आ रहे दुश्मन के विमानों, मिसाइलों और ड्रोनों को 400 किलोमीटर तक के दायरे में निशाना बनाया जा सकेगा। इसके साथ ही भारत एक वक्त में 36 मिसाइलों को टारगेट करने में भी सक्षम हो जाएगा। भारत इसी तरह की पांच प्रणालियों को खरीदना चाहता है। रूस के साथ इंडियन नेवी के लिए युद्धपोत के निर्माण और कामोव हेलीकॉप्टर्स तैयार करने से जुड़े करार भी हो सकते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ब्रिक्स सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए रवाना होंगे। तटीय राज्य गोवा में कल से सम्मेलन की शुरुआत होनी है। सम्मेलन में भारत पाकिस्तान की तरफ से आतंकवाद को दिए जा रहे बढ़ावे का मुद्दा मजबूती से उठाएगा। इस दौरान नरेंद्र मोदी कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात भी करेंगे। तीन दिनों तक चलने वाले इस सम्मेलन में शनिवार को प्रधानमंत्री की रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात होनी है। इसके बाद चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से द्विपक्षीय वार्ता होने की संभावना है। गोवा पहुंचने से पहले प्रधानमंत्री आज मध्य प्रदेश भी जाएंगे। नरेंद्र मोदी भोपाल में शौर्य स्मारक का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद शौर्य सम्मान सभा और पूर्व सैनिक सम्मेलन को संबोधित भी करेंगे। और इससे पहले उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने कहा कि ब्रिक्स संगठन वैश्वीकरण का फायदा बड़ी आबादी तक पहुंचाने में मदद की है। उन्होंने गुरुवार को दिल्ली में ब्रिक्स मंत्रियों के सम्मेलन के उद्घाटन के मौके पर यह बात कही। उन्होंने ब्रिक्स देशों की मुद्राओं में व्यापार और जानकारी साझा करने पर जोर दिया।
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने गुरुवार को दिल्ली के प्रगति मैदान में ब्रिक्स देशों के मंत्रियों के सम्मेलन का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि ब्रिक्स ने वैश्विक राजनीतिक अर्थव्यवस्था में बदलाव की अगुवाई करते हुए न्याय संगत व्यापार व्यवस्था बनाने की पहल की है। उपराष्ट्रपति ने आपसी समृद्धि के लिए संतुलित वैश्विक व्यापार की जरूरत बताई। उन्होंने ब्रिक्स की ओर से पांच अहम कदम उठाने पर जोर दिया।
Need to foster the liberalization of trade in services, especially in promoting movement of people for commercial activity, both with BRICS and globally. The proposal for a BRICS visa on a long-term basis for genuine travelers is one such effort aimed at stimulating greater economic activity by enhanced mobility of our entrepreneurs.
इस मौके पर वाणिज्य मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि ब्रिक्स देश वैश्विक मंचों पर एक साथ विकासशील देशों के हितों के लिए एकजुट रहे हैं।
BRICS countries complement each other's economies. They are also major source, resource suppliers to the entire world. Globalization has altered the world dynamics significantly since the end of the Cold War.
इससे पहले ब्रिक्स देशों के व्यापार मंत्रियों की बैठक हुई। इसमें आपसी व्यापार और आर्थिक मुद्दों पर चर्चा हुई। उधर मुंबई में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने ब्रिक्स देशों में निवेश बढ़ाने को लेकर हुए सेमिनार में कहा कि सदस्य देशों के बीच कराधान को लेकर सहयोग बढ़ाने की जरूरत है।
Over the last two and a half years, uh, most of the sectors have been reviewed.
And we now have probably one of the most open FDI policies, which has resulted in bringing large flows into India.
आठवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 15 और 16 अक्टूबर को गोवा में हो रहा है। इसका मुख्य एजेंडा विकास के लिए समावेशी और सामूहिक समाधान का तंत्र बनाना है। भारत विकास के लिए सहयोग में आने वाली अड़चनों को भी दूर करने पर जोर देगा। इसमें सीमा पार आतंकवाद का मसला भी शामिल है। ब्रिक्स सम्मेलन के लिए भारत ने विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े 115 कार्यक्रमों का आयोजन किया है। इन सम्मेलनों में ब्रिक्स सांसदों से लेकर खेल तक के आयोजन शामिल हैं। कृति मिश्रा के साथ Akhilesh Suman, Rajya Sabha TV.
All India Personal Law Board ने समान नागरिक संहिता का कड़ा विरोध किया है। बोर्ड समेत कई मुस्लिम संगठनों का कहना है कि सरकार और विधि आयोग संविधान के विपरीत काम कर रही हैं। इन संगठनों ने मुस्लिम समुदाय से विधि आयोग के सवालों का बहिष्कार करने की अपील की है। वहीं सरकार का कहना है कि अभी इस पर सिर्फ चर्चा चल रही है।
All India Muslim Personal Law Board का कहना है कि समान नागरिक संहिता पर विधि आयोग सरकार के एजेंडे को आगे बढ़ा रहा है। बोर्ड समेत कई संगठनों ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर समान नागरिक संहिता को संविधान के खिलाफ बताया। इन संगठनों ने विधि आयोग के सवालों का जवाब नहीं देने का फैसला किया है। उनका आरोप है कि विधि आयोग का सवालनामा निष्पक्ष होकर तैयार नहीं किया गया है।
हम ये समझते हैं कि लॉ कमीशन एक इंडिपेंडेंट बॉडी की हैसियत से नहीं, बल्कि गवर्नमेंट के एक पार्ट की हैसियत से गवर्नमेंट की तरह इलीगल कार्रवाई करने में वो आगे बढ़ रहा है।
विधि आयोग ने 7 अक्टूबर को लोगों से कुछ सवालों का जवाब मांगा है। इसमें पूछा गया है कि क्या तीन तलाक की प्रथा खत्म कर दी जाए और समान नागरिक संहिता को वैकल्पिक बनाया जाए। मुस्लिम संगठनों का कहना है कि भारत में हर नागरिक को धार्मिक आज़ादी का अधिकार है। सरकार विधि आयोग के जरिए इन अधिकारों में दखल दे रही है।
मजहबी आज़ादी की बुनियादी दफा के दफा नंबर 25 के खिलाफ है ये चीज़ कि इस मुल्क में मजहब को नज़रअंदाज करके किसी एक सोच को लागू किया जाए।
प्रोजुडिस कि हमें खुले तौर से इस पर चर्चा
केंद्र सरकार ने कहा है कि समान नागरिक संहिता पर अभी सिर्फ चर्चा हो रही है और सबको अपनी बात रखने का हक है। हाल ही में कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि विधि आयोग का हर सवाल संविधान के दायरे में ही है।
And India being a secular country governed by a constitution, the abiding values of, the, of our constitution about gender justice, dignity of women needs to be respected.
तमाम ऐसे देश हैं जिन देशों ने कि इसमें रिफॉर्म किए हैं, जो इस्लामिक देश हैं उन्होंने भी कई रिफॉर्म किए हैं। तो रिफॉर्म तो हमेशा समाज को बेहतर रास्ते पे ले जाने का में मददगार रहा है। जहाँ तक सवाल है जो उलमा हैं, जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तमाम ऑनरेबल मेंबर्स हैं, उन्होंने अपने अपने विचार रखे हैं।
बोर्ड ने समान नागरिक संहिता के खिलाफ जागरूकता के लिए लखनऊ से अभियान चलाने का ऐलान किया है।
और अपने वक्त पर उनकी भी राय सामने आएगी।
रविंद्र सिंह शुरान, Rajya Sabha TV.
विपक्षी दलों समेत कई दूसरे संगठनों ने भी समान नागरिक संहिता का विरोध किया है। इन दलों का कहना है कि समान नागरिक संहिता को लागू करना असंभव है और इससे देश की विविधता और बहुलतावादी संस्कृति पर असर पड़ेगा।
All India Muslim women's personal law board ने समान नागरिक संहिता का विरोध किया है, लेकिन तीन तलाक पर वो मुस्लिम संगठनों के नेताओं की राय से सहमत नहीं हैं। संगठन का कहना है कि हम शरिया के आधार पर यह हक चाहते हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया है।
ये हम अब शरई आधार पर हम चाहते हैं कि हमें महिलाओं को हक मिले, क्योंकि पर्सनल लॉ बोर्ड ने हमारी महिलाओं की दारुल कज़ाओं में महिलाओं की सुनवाई नहीं हुई है और महिलाओं की तलाक के और खुला के और विरासत के मसले बढ़ते चले जा रहे हैं, वो अदालत का दरवाज़ा खटखटा रही हैं, इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट गए हैं।
कांग्रेस ने कहा कि समान नागरिक संहिता को लागू करना व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है। पार्टी ने कहा कि देश में कई तरह के रीति रिवाज हैं और सबको एक ढांचे में नहीं बांधा जा सकता।
Number one, it is impractical. Number two, you know, the, you can't you can't implement it. Personal law very strongly govern the lives of the people of this country. There is ethnic uh, multi, multiple races, and we have the caste race, caste, and many things.
AIMIM ने भी समान नागरिक संहिता का विरोध किया है, लेकिन विधि आयोग के सवालनामे का जवाब देने की बात कही। जेडीयू ने कहा कि सरकार विधानसभा चुनाव में इसका फायदा उठाना चाहती है।
हिंदुस्तान की रूह है उसकी डाइवर्सिटी और उसका प्लुरलिज्म। और अगर आप यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर किसी चीज़ को इम्पोज करेंगे तो ये उसकी डाइवर्सिटी और प्लुरलिज्म को ख़त्म करके रख देगा।
इनके एजेंडा में है तो इनको एक आम सहमति बनानी चाहिए सभी पार्टियों को सबसे पहले। तो इस तरह से ये एक चाहते हैं, ये पोलराइज करना, करना चाहते हैं, कम्युनल लाइन पर पोलराइजेशन इनका मकसद है।
शिवसेना ने समान नागरिक संहिता का समर्थन किया है। पार्टी ने कहा कि इसे धर्म के नजरिए से नहीं देखने के बजाय राष्ट्रीय मुद्दे की तरह देखा जाना चाहिए। Bureau report, Rajya Sabha TV.
संसद का शीतकालीन सत्र 16 नवंबर से शुरू होगा। सत्र 16 दिसंबर तक चलेगा। राजनीतिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की बैठक में गुरुवार को यह फैसला हुआ। अब ये सिफारिश राष्ट्रपति के पास जाएगी और फिर इस पर मुहर लगेगी। शीतकालीन सत्र सामान्य तौर पर नवंबर के तीसरे और चौथे सप्ताह में शुरू होता है, लेकिन सरकार इस बार जीएसटी से जुड़े बिल पारित कराना चाहती है ताकि इसे अगले साल एक अप्रैल से लागू किया जा सके। विधेयक जितनी जल्दी पारित होगा, सरकार को तैयारियों के लिए उतना ज्यादा समय मिलेगा। पीटीआई के मुताबिक जीएसटी के अलावा पंद्रह नए विधेयक पेश हो सकते हैं।
जम्मू में देश का बीसवां भारतीय प्रबंधन संस्थान यानी कि आईआईएम खुलेगा। गुरुवार को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आईआईएम की स्थापना के फैसले को मंजूरी दे दी। संस्थान का शिक्षा सत्र इसी साल से शुरू हो जाएगा। फिलहाल government college of engineering and technology में अस्थायी परिसर में आईआईएम का काम शुरू होगा। इस परियोजना पर पहले चार सालों में करीब बासठ करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसका एक कैंपस कश्मीर में भी खुलेगा। इसके अलावा श्रीनगर में एनआईटी के आधुनिकीकरण के लिए भी 100 करोड़ रुपए दिए गए हैं। जम्मू कश्मीर में दो नए एम्स बनाने को भी कल कैबिनेट से मंजूरी दी गई। वहीं जम्मू में आईआईएम खोलने के कैबिनेट के फैसले की नेशनल कॉन्फ्रेंस की कार्यवाहक अध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने कड़ी आलोचना की है। उन्होंने इसे पक्षपातपूर्ण बताया और कहा कि इसे कश्मीर में खोलना चाहिए था। उन्होंने मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती पर राज्य के हितों से समझौता करने का आरोप लगाया है। महानदी मामले में कांग्रेस ने राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से दखल देने की मांग की है। गुरुवार को ओडिशा के कांग्रेस विधायक दल ने राष्ट्रपति से मुलाकात कर उन्हें ज्ञापन सौंपा। कांग्रेस ने महानदी पर छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा शुरू की गई परियोजनाओं पर रोक लगाने की अपील की। उन्होंने आरोप लगाया कि छत्तीसगढ़ की तरफ से महानदी पर गैर कानूनी रूप से बैराजों का निर्माण किया जा रहा है। कांग्रेस का कहना है कि इससे ओडिशा के हितों का नुकसान हो रहा है। उन्होंने कहा कि अगर नदी का जलस्तर कम नहीं कम हुआ तो किसानों को काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसके साथ ही नदियों के सहारे जिंदा रहने वाले जीवों पर भी असर पड़ेगा। और यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.
ও গানলা আর একটা গান গাও।
Music must have so much life in itself, it may grow with the progress of time.
প্রথম আলোয় ফেরা
Our music, an amalgamation of whatever we found good for us.
আমি ভালোবেসেছি তোমায়।
नमस्कार, आदाब, मैं हूं कबीर सुमन। मुझसे मिलिए प्रोग्राम गुफ्तगू में।
सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। एसीबी ने दिल्ली वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष अमानतुल्लाह खान को तलब किया है। आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान पर वक्फ बोर्ड में कथित नियुक्ति में गड़बड़ी का आरोप है, इसलिए एसीबी ने अमानतुल्लाह खान को पूछताछ के लिए आज बुलाया है। इससे पहले उपराज्यपाल नजीब जंग ने 7 अक्टूबर को दिल्ली वक्फ बोर्ड को भंग कर दिया था। सितंबर में वक्फ बोर्ड में हुई भर्तियों में घोटाले की एसीबी ने जांच शुरू की थी। एसीबी ने बोर्ड के दफ्तर पर छापा मारा था। बोर्ड के अध्यक्ष विधायक अमानतुल्लाह खान ने इस कदम को उपराज्यपाल नजीब जंग के बोर्ड के कामकाज में हस्तक्षेप बताया था।
पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष कैप्टन अमरिंदर सिंह का कहना है कि सिद्धू और समान विचार वाले लोग कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। हालाँकि उन्होंने कहा कि इसके लिए कोई भी शर्त नहीं रखी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि राज्य की बेहतरी के लिए जो भी लोग काम करना चाहते हैं, उनका पार्टी में स्वागत है। इससे पहले नवजोत सिंह सिद्धू ने आवाज़ पंजाब मोर्चा के नेताओं के साथ एक बैठक कर अपनी रणनीति पर चर्चा की थी। माना जा रहा है कि हफ्ते भर के भीतर सिद्धू साफ कर देंगे कि वो किस दल के साथ जाएँगे। वहीं एक निजी चैनल के चुनाव पूर्व सर्वे में पंजाब में कांग्रेस के सबसे बड़े दल के रूप में उभरने का अनुमान बताया गया है। कांग्रेस पहले स्थान पर, जबकि आम आदमी पार्टी दूसरे और सत्ताधारी शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी गठबंधन के तीसरे स्थान पर रहने के संकेत मिले हैं।
जो कांग्रेस सेक्युलर हो अपनी सोच में और अगर वो आना चाहे इन अकालियों को हराने के लिए, मैं लेने को तैयार हूँ। चाहे सिद्धू है या सिद्धू के ग्रुप के और हैं, बैंस हैं या प्रगट हैं या और भी जो हैं, anybody wants to join us, इनको डिफीट करने के लिए हम तैयार हैं।
केरल में राज्य सतर्कता और भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों उद्योग मंत्री ईपी जयराजन के रिश्तेदारों की नियुक्ति के मामले में मामला दर्ज कर सकता है। पीटीआई के मुताबिक सतर्कता मामले की विशेष अदालत ने आयोग से इस मामले से जुड़ी शिकायत पर जवाब मांगा है। लगातार बढ़ते विवाद पर बीजेपी और कांग्रेस राज्य सरकार को घेरने में लगे हुए हैं। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों में महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति में भाई भतीजावाद का मामला सामने आने के बाद गुरुवार को राज्य सरकार नया कानून लाने का फैसला ले चुकी है। इस बारे में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में फैसला लिया गया है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने मराठा आरक्षण पर राज्य सरकार की ओर से हलफनामा दायर करने में देरी पर नाराजगी जताई है। कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को इस मसले पर अपना पक्ष रखने के लिए गुरुवार तक का वक्त दिया था, लेकिन राज्य सरकार ने इसके लिए और वक्त की मांग की। राज्य सरकार का कहना है कि हलफनामा तैयार है, लेकिन केस के पक्ष में समर्थन के लिए आंकड़े और दूसरी जानकारी जुटाने के लिए और वक्त की जरूरत है। राज्य सरकार को आखिरी मौका देते हुए कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई 7 दिसंबर तक के लिए टाल दी है। हालाँकि कोर्ट ने सख्त रुख दिखाते हुए कहा कि यह राज्य सरकार के पास आखिरी मौका होगा। 2014 में तत्कालीन कांग्रेस से एनसीपी सरकार ने मराठा समुदाय को 16 फीसदी आरक्षण देने का फैसला किया था, जिस पर नवंबर 2014 में हाई कोर्ट ने रोक लगा दी थी। इस बीच आरक्षण की मांग को लेकर मराठा क्रांति मोर्चा राज्य के अलग-अलग हिस्सों में लगातार मौन जुलूस निकाल रहा है।
दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण का स्तर खतरनाक रूप से बढ़ गया है। इसके चलते लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दिल्ली सरकार राजधानी में बढ़ते प्रदूषण का जिम्मेदार पड़ोसी राज्यों को बता रही है।
राजधानी दिल्ली में अक्टूबर के पहले पखवाड़े में प्रदूषण का स्तर कई गुना बढ़ गया है। इसकी बड़ी वजह मौसम में बदलाव, पटाखे और खेतों में पराली को जलाना है। जानकारों के मुताबिक इससे लोगों में इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ गया है।
ये सिर्फ रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं है जो प्रभावित होता है पॉल्यूशन से, हमारा स्किन यानी चमड़ी वो भी प्रभावित होती है। तमाम तरह की स्किन एलर्जीज इस पॉल्यूशन के मौसम में आ जाती हैं। उसके बाद में आईज़ हमारी प्रभावित होती हैं, आई एलर्जीज आ जाती हैं, कंजंक्टिवाइटिस वगैरह होता है।
दिल्ली मौसम विभाग के मुताबिक रविवार को छुट्टी के बावजूद दिल्ली में सूक्ष्म कण पीएम 10 का स्तर एक सौ छियानवे दशमलव दो और अति सूक्ष्म कण पीएम 2.5 का स्तर 107.6 था, जो सामान्य से दो गुना है। वहीं सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के मुताबिक पिछले दो दिनों में फरीदाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स 270, गुड़गांव में 238 और दिल्ली में 223 पर पहुंच गया था।
तो दशहरे पर एयर पोल्यूशन बढ़ा है क्योंकि कुछ फायर क्रैकर्स और ट्रैफिक का मूवमेंट बढ़ जाता है। दूसरा कारण इसका मौसम में बदलाव है।
केंद्र और राज्य सरकार की विभिन्न एजेंसियां इसको लेकर गंभीर नहीं दिख रही हैं।
देखो, सबसे बड़ा कारण है जो वेस्टर्न यूपी में, हरियाणा में और पंजाब के अंदर जो फसल कटने के बाद पराली है उसको जलाया जा रहा है, वो सबसे बड़ा कारण है। हमने सभी राज्यों से रिक्वेस्ट की है, केंद्र से भी रिक्वेस्ट की है कि इसको रोका जाए। और ये देखिएगा, दिल्ली का लोकल फिनोमेना नहीं है, ये पूरे एरिया का है। लगभग 100 किलोमीटर ऐसे, 100 किलोमीटर ऐसे पूरे इलाके के अंदर पोल्यूशन बढ़ रहा है। ऐसा नहीं आप गाँव में भी जाएंगे तो वहाँ भी पोल्यूशन बढ़ा हुआ मिलेगा, तो इसको जलाना तो बंद करना ही पड़ेगा।
एयर क्वालिटी इंडेक्स के आंकड़े बताते हैं कि मानसून खत्म होते ही बीते एक महीने में दिल्ली में वायु प्रदूषण तेजी से बढ़ा है और दिवाली के मौके पर इसके और बढ़ने की आशंका है।
दिल्ली सरकार ने ऑड इवन का कार्यक्रम चला, दिल्ली की जनता से इसकी सफलता पर वाहवाही तो ले ली, लेकिन जब वक्त आया असल परीक्षा का, दिल्ली के बढ़ते प्रदूषण का जिम्मेदार सरकार ने पड़ोसी राज्य को ठहरा दिया। अब सवाल ये है कि आखिर दिल्ली की चुनी हुई सरकार कब तक दिल्ली की समस्याओं को लेकर पड़ोसी राज्यों को जिम्मेदार मानती रहेगी। कैमरा पर्सन मनीष के साथ अनु दीवान, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने वैश्विक मंदी के असर से बचने के लिए और अधिक उदारीकरण उपाय अपनाने की बात कही है। दिल्ली में चल रहे ब्रिक्स व्यापार सम्मेलन में उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय कराधान प्रक्रिया और विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए दुनिया भर में कई तरह की व्यवस्थाएं की गई हैं। भारत में भी आज 90 फीसदी एफडीआई अपने आप आ रहा है। वित्त मंत्री ने इसे नीतियों में बदलाव का असर बताया। उन्होंने कहा कि बीते दो सालों में व्यापार करने में सुविधा और वैश्विक तुलनात्मक सूचकांक में भारत की स्थिति काफी सुधरी है।
इसमें सम्मेलन में ब्रिक्स देशों के वित्त व्यापार, शिक्षा, कृषि समेत कई मंत्री हिस्सा ले रहे हैं। ब्रिक्स देशों के बीच आपसी कारोबार को बढ़ाने के लिए कई कंपनियाँ भी सम्मेलन में शामिल हुई हैं। पिछले साल रूस के उफा में ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल के सदस्यों के सामने पीएम मोदी ने इस प्रस्ताव को रखा था। राज्यसभा के उपसभापति पीजे कुरियन का कहना है कि मीडिया को टीआरपी की दौड़ में शामिल होने की जगह देश के विकास में अहम भूमिका निभानी चाहिए। गुरुवार को दिल्ली में मीडिया अवार्ड समारोह के दौरान उन्होंने कहा कि आज मीडिया को आत्ममंथन करने की जरूरत है।
मौका था एस्टर मीडिया अवार्ड्स 2016 के समारोह का। इसमें बतौर मुख्य अतिथि आए राज्यसभा के उपसभापति पीजे कुरियन ने देश और समाज में मीडिया की भूमिका की बात कही। उन्होंने कहा कि विकास की खबरों को प्राथमिकता देने की जगह मीडिया गैर जरूरी चीजों और घटनाओं को बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रहा है। ये बात सामान्य से लेकर संसदीय रिपोर्टिंग तक में लागू होती है। उन्होंने मीडिया को आत्ममंथन करने की जरूरत बताई।
The impact of media is, is so important that it is necessary that media should ponder, introspect, and see what is the impact of what they are, what they are doing. And more than the politicians, more than anybody else, it is the media and journalists who can impact the society.
The methodology of TRPs don't capture the Indian rural segments at all. I mean, the Indian rural segment, it doesn't capture the uh, agriculture sector at all.
I completely agree with you.
It doesn't capture the uh, vast number of viewers in uh, the villages of India. It captures a very elite urban class.
इस मुद्दे पर हुए पैनल डिस्कशन में मीडिया की सकारात्मक भूमिका को भी सराहा गया। एस्टर मीडिया अवार्ड से पाँच पत्रकारों को उनके सराहनीय कामों के लिए एस्टर मीडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया। एस्टर ग्रुप के दुबई और केरल में अस्पताल हैं। स्वास्थ्य और सामाजिक क्षेत्रों में अच्छे काम को बढ़ावा देने के लिए ग्रुप ने इस साल से पुरस्कार देना शुरू किया है। पंचानन मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
भुखमरी और कुपोषण के मामले में भारत दुनिया के 118 देशों में सत्तानवे पायदान पर है। मंगलवार को इस साल के लिए जारी हुए ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत में स्थिति काफी गंभीर बताई गई, जबकि पड़ोसी देश नेपाल, चीन और बांग्लादेश को इस सूची में भारत से बेहतर बताया गया है। अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इथोपिया जैसे कई देशों की स्थिति भारत से भी ज्यादा खराब बताई गई है। इस रिपोर्ट में अलग-अलग देशों में लोगों को मिलने वाले आहार की गुणवत्ता और मात्रा की जांच की जाती है। रिपोर्ट में दुनिया भर में भूख की समस्या को खत्म करने के लिए चलाए जा रहे अभियानों की विफलताओं का भी जिक्र होता है। ये सूची कुपोषित आबादी, पाँच साल से कम उम्र के कुपोषित बच्चों और इसी आयु वर्ग की शिशु मृत्यु दर के आधार पर बनाई जाती है। इस रिपोर्ट को अमेरिका स्थित international food policy research institute ने जारी किया है।
और सीरिया के अलेप्पो में उत्तरी प्रांत में एक जाँच चौकी पर हुए कार बम विस्फोट में सत्रह लोगों की मौत हो गई। ये चौकी अजाज शहर के पास है, जो तुर्की की सीमा से सटा इलाका है। धमाके में मारे गए लोगों में चौदह विद्रोही लड़ाके थे। इस हमले में कई लोग घायल भी हुए। घायलों में कुछ की हालत नाजुक है। जिस जाँच चौकी पर हमला हुआ, उसे शामिया मोर्चे का विद्रोही समूह चलाता था। ये समूह अलेप्पो प्रांत में है और काफी सक्रिय है। और कल संयुक्त राष्ट्र की एक सौ तिरानवे सदस्य देशों वाली आम सभा में एंटोनियो गुटेरेश के नाम पर महासचिव पद के लिए मुहर लगाई गई। इस मौके पर उन्होंने मौजूदा महासचिव बान की मून के कामों की तारीफ भी की। गुटेरेश अगले साल कार्यभार संभालेंगे और उनका कार्यकाल 2022 के आखिर तक होगा।
गुरुवार को पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री एंटोनियो गुटेरेश को औपचारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र का महासचिव घोषित किया गया। एक सौ तिरानवे सदस्य देशों वाली शक्तिशाली महासभा ने उनके नाम के प्रस्ताव को मंजूरी दी।
Universal values and respect for human rights.
Guterres संयुक्त राष्ट्र के मौजूदा महासचिव बान की मून की जगह लेंगे। उन्होंने मून की उपलब्धियों की तारीफ भी की।
Achievements. You just mentioned two, uh, the Sustainable Development Goals and uh, the Paris Agreement. And I will do everything I can to make sure that those achievements will not be lost, that they will be effectively implemented.
महासचिव पद की दौड़ में गुटेरेश के अलावा 12 अन्य उम्मीदवार भी थे। परिषद में हुए सभी छह अनौपचारिक मतदानों में गुटेरेश सबसे आगे रहे। बान की मून ने गुटेरेश को महासचिव पद के लिए सही विकल्प करार दिया। मून का कार्यकाल इसी साल 31 दिसंबर को पूरा हो रहा है।
The member states of the United Nations have chosen a superb person uh, as my successor. Uh, I'm very happy that I'll be able to leave all these burdens uh, to you. Uh, but you can count on me uh, until last day of my mandate.
पंद्रह सदस्यीय संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने पिछले हफ़्ते गुटेरेश के लिए मतदान किया था। गुटेरेश उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 2002 तक पुर्तगाल के प्रधानमंत्री थे। इसके बाद जून 2005 से दिसंबर 2015 तक वो शरणार्थी मामलों के संयुक्त राष्ट्र उच्चायुक्त भी रहे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और अब खेल की खबर, लिएंडर पेस और जर्मनी के आंद्रे बेगेमैन की जोड़ी Tashkent ATP challenger tennis tournament के पुरुष डबल्स के फाइनल में पहुँच गई है। गुरुवार को उन्होंने सेमीफाइनल में संजार फायजीव और जुराबेक करीमोव की स्थानीय जोड़ी को छह दो, छह शून्य से शिकस्त दी। महज बयालीस मिनट तक चले इस मुकाबले में पेस बेगेमैन की जोड़ी शुरू से ही आक्रामक दिखी। फाइनल में उनका मुकाबला रूस के मिखाइल एल्गिन और उज्बेकिस्तान के डेनिस स्टोमिन से होगा। और अब चलते चलते एक नजर हेडलाइंस पर।
भारत रूस से खरीदेगा एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली ट्रंप। शनिवार को ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान होंगे हस्ताक्षर। एक साथ 36 मिसाइलों को निशाना बनाने में सक्षम। अब जम्मू में भी खुलेगा आईआईएम, केंद्रीय कैबिनेट से मंजूरी। शुरुआती चार सालों में बासठ करोड़ के खर्च का अनुमान। घाटी में दो नए एम्स को भी मंजूरी। 16 नवंबर से शुरू होगा संसद का शीतकालीन सत्र। सीसीपीए की सिफारिश, महीने भर के सत्र में जीएसटी विधेयक को पारित कराने पर जोर। महानदी मामले में कांग्रेस की राष्ट्रपति से दखल की मांग। ओडिशा कांग्रेस विधायक दल की प्रणब मुखर्जी से मुलाकात। छत्तीसगढ़ में महानदी पर हो रहे अवैध निर्माण रोकने की मांग। और ताशकंद एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट के फाइनल में पेस बेगमैन की जोड़ी फाइजी करीमोव को छह दो छह शून्य से शिकस्त। खिताब के लिए आल्गिन और एस्टोमिन से भिड़ंत। और इस बुलेटिन में इतना ही। आगे देखिए मैं भी भारत।